अगर आप एक पोर्टेबल ब्लूटूथ साउंड सिस्टम बनाना चाहते हो तो ये वीडियो आपको बहुत काम में आने वाला है। तो देख सकते हो मेरे हाथ में एक बहुत ही छोटा सा कॉम्पैक्ट एक ऑडियो Amplifier Board है विथ bluetooth module. तो देख सकते हो आज इस बोर्ड के ऊपर बात करने वाले हैं जो है कि CT14 प्लस। तो चलिए फिर आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दीपांकर, आपका बहुत बहुत स्वागत है creativedipu चैनल पे। तो फिर फिर से आ गया नया वीडियो लेके। वीडियो को स्टार्ट करने के पहले मैं छोटा सा रिक्वेस्ट है, जिन जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को कर लो फटाफट से सब्सक्राइब और पास में जो बेल आइकन है उसको दबा के ऑल पे सिलेक्ट करो, क्योंकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करो उसका नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल जाए। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखते हैं तो पैकेट के अंदर है हमारा मेन यूनिट। तो सबसे पहले इस पैकेट को अनपैकेट कर लेते हैं। पैकेट के अंदर आपको कुछ कनेक्टिंग वायर देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो कनेक्टिंग वायर है ये बैटरी और स्पीकर कनेक्ट करने के लिए यूज़ होगा। उसके बाद देख सकते हो यहाँ पे हमारा है मेन यूनिट जो है कि DW CT14 प्लस। यहाँ पे जो मेन यूनिट है देखने में कुछ ऐसा है जो रेड कलर एक बोर्ड में आता है। प्राइस पॉइंट के ऊपर बात कर लेते हैं। अगर आप इसको ऑनलाइन में परचेस करने जाओगे तो कम से कम 300 से 350 रुपीज़ के आसपास मिल जाएगा। अगर आप इसको ऑफलाइन यानी कि लोकल मार्केट में परचेस करने जाओगे तो कम से कम 250 से 300 रुपीज़ के आसपास मिल जाएगा। बाय द वे इस बोर्ड का बेस्ट परचेस लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ पर जाकर जरूर से एक बार चेकआउट कर लेना। अभी आते हैं इस बोर्ड के कुछ साइज़ के ऊपर, मतलब ये बोर्ड जो हाइट और लेंथ कितना है। तो सबसे पहले इसका जो लेंथ है, लेंथ एक बार चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो जो लेंथ है ये है 2 सेंटीमीटर और अगर इसका हाइट आप देखोगे तो कम से कम ये है 4.1 सेंटीमीटर। तो ये जो बोर्ड है ये बोर्ड 2 इंटू फोर सेंटीमीटर का एक बोर्ड है, जो देखने में तो देख सकते हो काफ़ी छोटा है और काफ़ी जगह पे आप इसको यूज़ करते हैं, तो क्योंकि बहुत छोटा है, बहुत कॉम्पैक्ट भी है। तो चलो ये बोर्ड का कुछ बेसिक से चीज़ देख लेते हैं। जैसे कि ये बोर्ड आपको इनबिल्ट bluetooth module में देखने को मिल जाता है, अलग से आपको कोई bluetooth module लगाने का ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले देखेंगे यहाँ पे कौन सा आईसी यूज़ हुआ है एम्पलीफाई करने के लिए साउंड को। देख सकते हो यहाँ पे जो आईसी यूज़ है वो है 2018 का दो Amplifier आईसी। ये दोनों आईसी है Class-F टाइप में। यहाँ पे देख सकते हो बोर्ड में यहाँ पे दो आईसी और यहाँ पे एक आईसी है। ये जो आईसी है ये है bluetooth module का आईसी। तो यहाँ पे दोनों bluetooth module का आईसी सेम है, यहाँ पे जो है यहाँ पे सेम है। तो यहाँ पे जो 2018 का जो आईसी है, ये आईसी आपको कितना आउटपुट निकल के देगा। जैसे कि ये जो दोनों आईसी है, दोनों आईसी से आपको स्टीरियो में आउटपुट निकाल के देगा। स्टीरियो का मतलब होता है दोनों आउटपुट निकल के आएगा, जैसे कि राइट साइड स्पीकर के लिए और लेफ्ट साइड स्पीकर के लिए। और यहाँ पे अगर मोनो में होता तो एक ही स्पीकर चलता है, यहाँ पे स्टीरियो में है तो काफ़ी अच्छा है, दोनों स्पीकर चलेगा ये वाला बोर्ड के साथ। ये जो बोर्ड है ये बोर्ड के आपको maximum to maximum 5 watt output मिल जाएगा 2 ओम्स इम्पिडेंस में, और यहाँ पे 3 वाट का आउटपुट मिल जाएगा 4 ओम्स इम्पिडेंस स्पीकर में। तो देख सकते हो ये वाला जो बोर्ड है, बोर्ड में पीछे की तरफ यहाँ पे लेफ़्ट पॉजिटिव लेफ़्ट नेगेटिव, यहाँ पे स्पीकर लेफ़्ट साइड वाला कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे R out positive R out negative, यहाँ पे राइट साइड स्पीकर वाला कनेक्ट हो जाएगा और यहाँ पे बैटरी का पॉजिटिव नेगेटिव कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे बैटरी को चार्ज करने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं कि बी टाइप का पोर्ट दे के रखा है। ये वाला बी टाइप में पोर्ट के साथ आप यहाँ पे बैटरी को चार्ज कर सकते हो। अगर आपके पास बैटरी अवेलेबल नहीं है तो आप इसको डायरेक्ट चला सकते हो। किसके थ्रू? ये वाला पोर्ट के थ्रू। यहाँ पे मोबाइल का जो चार्जर होता है, मोबाइल चार्जर के साथ जो फाइव वोल्ट निकल के आता है, तो यहाँ पे जो बी टाइप का पोर्ट है यहाँ पे कनेक्ट कर दोगे तो मोबाइल चार्जर से ये वाला मॉड्यूल चल जाएगा बहुत ही बढ़िया तरीके से। बहुत एक ईजी चीज़ है, बहुत एक सिंपल चीज़ है इसका कनेक्शन। इसको सबसे बढ़िया होता है इसका कनेक्शन करना, क्योंकि कनेक्शन करने के लिए यहाँ पे आप लोग को वायर भी देखने को मिल जाता है, यहाँ पे कनेक्टर भी देखने को मिल जाता है और यहाँ पे पोर्ट भी देखने को मिल जाता है, सब कुछ देखने को मिल जाता है ये वाला बोर्ड में। तो ये काफ़ी अच्छा बात है। तो चलो अभी देख लेते हैं कि मैं कौन सा कौन सा चीज़ इस्तेमाल करने वाला हूँ ये वाला बोर्ड के साथ। बैटरी के लिए मैं ये वाला 3.7 वोल्ट का लिथियम आयन बैटरी यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पे जो स्पीकर मैं यूज़ कर रहा हूँ वो है थ्री वाट का फोर ओम्स इम्पिडेंस में। तो चलो अभी इसका कनेक्शन कर लेते हैं। देखो कनेक्शन तो इसका ऐसा कुछ है नहीं, फिर भी मैं दिखा देता हूँ। जैसे कि ये देखो यहाँ पे आ, हमारे पास जो बोर्ड है, इस बोर्ड में देख सकते हो ये जो कनेक्टर है, कनेक्टर कुछ इस तरह से लग जाता है, ठीक है। लगने के बाद देख सकते हो यहाँ पे एल आउट पॉजिटिव है और एल आउट नेगेटिव है। तो येलो कलर का जो वायर है ये है पॉजिटिव और जो देख सकते हो यहाँ पे ब्लू कलर का वायर है ये है नेगेटिव। तो सिंपली तरीके से कनेक्टिंग को जो सबसे पहले निकाल लेते हैं और यहाँ पे स्पीकर में आपको देखने को मिलेगा पॉजिटिव और नेगेटिव। तो येलो वाला वायर पॉजिटिव में और ब्लू वाला वायर नेगेटिव में कनेक्ट कर लेंगे। तो सबसे पहले ये दोनों कनेक्टिंग वायर स्पीकर में कनेक्ट कर लेते हैं। तो स्पीकर का कनेक्शन हो गया। तो अभी देखो यहाँ पे बैटरी का कनेक्शन। तो बैटरी का कनेक्शन करने के टाइम एक चीज़ ध्यान रखना कि देखो सबसे पहले कनेक्टर लगा देंगे। तो यहाँ पे देखो बी ए टी यहाँ पे पॉजिटिव है, मतलब यहाँ पे रेड कलर का वायर है और B A T battery negative का ब्लैक कलर का वायर है। तो काफ़ी टाइम ऐसा होता है कि यहाँ पे बी ए टी पॉजिटिव है लेकिन यहाँ पे वायर कौन सा ब्लैक कलर का लगा हुआ है और यहाँ पे बी ए टी नेगेटिव है, यहाँ पे मतलब जो कनेक्टिंग वायर है ये रहता है रेड कलर का वायर। तो अगर मैं देखो कलर देख के जल्दी से कनेक्ट मत कर दो, यहाँ पे थोड़ा देख लो कि कौन सा बैटरी का पॉजिटिव और नेगेटिव है, फिर जाके आप कनेक्ट करो। तो यहाँ पे जो टर्मिनल है ये सही टर्मिनल है, पॉजिटिव के लिए रेड और बैटरी नेगेटिव के लिए ब्लैक। तो ये जो दोनों कनेक्ट जो वायर है, दोनों वायर का कलर तो ठीक है। तो यहाँ पे मैं बैटरी के साथ डायरेक्ट यहाँ पे वो मतलब जो सोल्डरिंग नहीं कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं एक बैटरी का होल्डर यूज़ कर रहा हूँ। तो बैटरी का होल्डर के साथ देख सकते हो यहाँ पे जो ब्लैक कलर का वायर ये नेगेटिव है और यहाँ पे रेड कलर का वायर पॉजिटिव है। तो ये दोनों वायर इस दोनों वायर के साथ कनेक्ट कर लेते हैं सबसे पहले। तो यहाँ पे बैटरी होल्डर के साथ यहाँ पे जो कनेक्टर है इसको कनेक्ट कर दिया और बीच में देखो कुछ इस तरह से एक स्विच लगा दिया। तो यहाँ पे कोई भी देखो यहाँ पे पूरा बोर्ड में स्विच का कोई जगह वगह है नहीं, तो यहाँ पे देखो इस तरह से होल्डर के साथ कुछ इस तरह से आप एक स्विच लगा सकते हो, ठीक है। स्विच बहुत आसान तरीके से लग जाता है। ब्लैक कलर का वायर जो है डायरेक्ट कनेक्ट कर दो और रेड कलर का वायर के बीच में कट करके इस तरह से एक स्विच लगा दो। तो यहाँ पे स्पीकर कनेक्ट कर लेते हैं सबसे पहले। तो यहाँ पे ये वाला राइट के लिए और ये वाला इस लेफ्ट के लिए, चलो कनेक्ट हो गया दोनों। और यहाँ पे है बैटरी वाला कनेक्शन, तो बैटरी भी कनेक्ट कर लेते हैं। तो सब कुछ कनेक्टर, कनेक्ट हो गया। तो अभी यहाँ पे बैटरी को डालते हैं। तो यहाँ पे बैटरी होल्डर में देख सकते हैं इस साइड नेगेटिव है, तो नेगेटिव और इस साइड पॉजिटिव, ठीक है। और अभी स्विच को करते हैं ऑन। देख सकते हो जैसे मैं स्विच को ऑन किया यहाँ पे एक ब्लू कलर का एलईडी ब्लिंक कर रहा है। तो चलो अभी फ़ोन के साथ कनेक्ट करके यहाँ पे जो स्पीकर है, स्पीकर के साथ साउंड हम लोग को मिलता है वो देखते हैं।
यहाँ पे फुल सेटअप हो गया रेडी। और यहाँ पे देख सकते हो जो हमारा bluetooth module है, ये मॉड्यूल हमारा फ़ोन के साथ कनेक्ट हो गया और अभी ये मतलब एक सॉन्ग प्ले करने के लिए रेडी है। तो चलो इस सॉन्ग को करते हैं प्ले। और जानकारी के लिए बता देता हूँ यहाँ पे कोई ऑडियो का एडिटिंग नहीं है और यहाँ पे आप बेटर एक्सपीरियंस पाने के लिए हेडफोन का यूज़ कर सकते हो। तो चलो यहाँ पे जो सॉन्ग है सॉन्ग को करते हैं प्ले। तो यहाँ पे सॉन्ग प्ले कर दिया। यहाँ पे बहुत साउंड बहुत लो आ रहा है, तो चलो फ़ोन से वॉल्यूम को करते हैं इंक्रीज़। और हाँ, यहाँ पे वॉल्यूम इंक्रीज़ या डिक्रीज़ करने के लिए कोई नॉब वगैरह नहीं है। और यहाँ पे वॉल्यूम को करते हैं अभी इंक्रीज़। यहाँ पे अभी वॉल्यूम है हंड्रेड परसेंट फ़ोन से, और देख सकते हो साउंड का क्वालिटी कुछ ऐसा है। तो इस बोर्ड के साथ ये वाला स्पीकर कुछ इस तरह से साउंड आपको आउटपुट निकाल के देगा। अगर मेरे हिसाब से देखोगे तो यहाँ पे जो साउंड का क्वालिटी है, क्वालिटी तो ठीक ठाक है। हाँ ठीक है, इसका बेस ज़्यादा है नहीं, ठीक ठाक बेस तो एकदम लो है। ऊपर से यहाँ पे जो लाउडनेस है, मेरे को लगा लाउडनेस थोड़ा कम है। ओवरऑल ठीक ठाक है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा लाउडनेस मेरे को कम लगा। और हाँ, अगर आप एक छोटा सा नन्हा सा अगर आप एक साउंड सिस्टम बनाना चाहते हो ब्लूटूथ और आपका ज़्यादा काम नहीं करना है कि सोल्डरिंग वगैरह, तो ये वाला मॉड्यूल आपको काफ़ी काम में आने वाला है।
आज के वीडियो कुछ यहाँ तक था। वीडियो को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, नहीं लगा तो डिसलाइक कर सकते हो। डिसलाइक क्यों कर रहे हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो चलिए फिर आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।